Christmas, New Year का नाम आए और पेस्ट्री केक की यादना आए ऐसा तो होई नहीं सकता आज मैं आपके लिए लेकर आई हो सुपर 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 इजी और फटा फट यानि इंस्टेंट बनने वाली छे तरह की पेस्ट्री केक की रेसिपी एक से एक आसान ऐसे पी है फ्रेंट्स गर के बच्चे तक बना सकते हैं और इन्हें बनाने के लिए ना अवन ना अंडा ना बटर आपको ये कुछ भी चीज़े नहीं चाहिए होगी सिंपल घर में रखी चीज़ों से आप बेकर से भी बढ़िया सुपर टेस्टी पेस्ट्री दो मिनट तक में भी बना सकते हैं तो चलिए शूर करते हैं हाई एब्रीवन मैं हूँ पारुल कुगवित पारुल में आपका बहुत-बहुत स्वागत है सुपर टेस्टी ब्लैक फोरेस्ट पेस्ट्री में बनाने जा रहे ही हूँ यह हम बनाएंगे बिस्किट से तो जैसे मैंने यहाँ पर हाइडेंसी बिस्किट ली है, आप कोई भी चॉकलेट बिस्किट जैसे टाइगर बिस्किट यह कोई भी बिस्किट आप यहाँ ले सकते हैं, तो सबसे पहले हम बिस्किट को निकाल लेंगे, और अब हम हाथ से रफली इसको हलका सा क्रश्ट कर ले तो यहां में ले रही हो बैटर बनाने के लिए एक कप दूद्ध, सारा दूद्ध एक साथ नहीं डालेंगे, हमें इसका एक रिविन कंसिस्टेंसी का यानि ना भोजादा गाड़ा ना भोजादा पतला ऐसा बैटर तयार करना होगा, तो थोड़ा थोड़ा डालें और मिक्स करते जाएं, तो थोड़ा थोड़ा करके आप दूद्ध एड़ करें और जितनी जरूरते हैं उतना ही दूद्ध लेंगे, और यह देखिए कुछ इस कंसिस्टेंसी का आपको बैटर तयार करना होगा, देखिए देविन कंसिस्टेंसी, यह जब आप इस तरह उठा रहे है तो यह नीचे गिर रहा है, यह देखिए, और इस तरह के कंसिस्टेंसी का तयार करने में, जो मैंने एक कप दूद लिया था, उसमें से सर्फ 3-4 कप ही दूद लगा है, इतना दूद हमारा बच गया है, सिंपल ऐसा पैन ले लिजे, अगर ऐसा पैन नहीं है, तो अगर चा इसके आप डिरेक्ट बैटर हम इस पर भी डाल सकते हैं, अब आप गैस पर कोई भी एक पुराना तबा ले ले लिजे, लो मीडियम फ्लेम पर तब एको पाच मिनट बरिया से गरम होने दीजे, तो चलिए, आजाते हैं अपने बैटर पर, एक सेकिड अब हम यह हम डाल दे हैं तो उसके बाद हम बैटर को रखते नहीं है, अब हम लेंगे हमारा ग्रीजड पैन और पैन में सारे बैटर को हम इस प्रकार डाल देंगे, इस तरह से पैन में डालने के बाद हम इसको हलके से टैप कर देंगे, तो लीजे तबा भी हमारा बिल्कुल बढ़िया गरम हो के यह जा है, और अब लो फ्लेम पर इस प्रकार से हम अपने पैन को तबे के ऊपर घट देंगे, और इस पर लगा देंगे एक धटकन या निए लेड, पंद्रे मिनट के लिए बिल्कुल इसी प्रकार से हम इसको लिड़ लगा करके लो फ्लेम पर बेख करेंगे, और यह पंद्रे मिनट हो गये हैं, तो केक को चेक कर लेते हैं, वाव। तो चलिए इसे चेक कर लेते हैं, एक लेते हैं, नाइफ या टूथ पेक, और इस तरह आप डाल कर देखें, बिल्कुल साफ हमारी पिकनिक लिए है, इसका मतलब हमारा केक बिल्कुल रेडी है, मैं ले रही परफेक्ट स्टिफ पीड देखिए, आ गए हैं, और साथ ही मैंने लिए यह कोछ चॉकलेट शेविंग्स, यह मैंने लिया है, एक दूद का पैकेज, जिसको मैंने पानी से दोख करके सुखा लिया था, एक लिज ए गिलास और गिलास पर इस तरह से, तो इसमें हम से इसको पनड़ देगे सुपब सुपर सॉफ्ड sonji moist बहुत ही यमी कुए अब अपनी केकको इसक्वाइर पीस में कूरा कट लेंगे बिल्कुल बीचकों से कट करेंगे, अब हम पहले पीस को लेंगे, और हम अपनी क्रीम लेंगे, और रैंडम ली बस इस तरह से पूरा स्प्रेट कर देंगे, अब एक सिंपल इस तरह से जो भी बुड़न घर में स्पून होती है, कोई भी ले लीजे, या फिर नाइफ और इस खाएंगे पेस्ट्री तो यह बहुत ही क्रंजिय अच्छे लगेंगे अब इसके ऊपर जो हमने दू सेकंड लेयर रखी ती अलग से उसको हम लगा देंगे बिल्कुल इसी तरह से हम अपनी यह ऊपर की लेयर को भी पूरा विप क्रीम से कवर कर देंगे दर्ची साइट को भ बना देती हो हमारी देसी कोन से स्रिल अवाएगा चैरी ओन दा टॉप यह देखिए तो यह लिजे बिल्कुल दयार है हमारी जबदस वाली हो मेट ब्लैक फॉरेस्ट्री बिल्कुल मार्केट स्टाइल सुपर इजी सुपर क्विक इंस्टें कस्टरड मलाई केक बनाने के लिए सबसे पहले आप गैस पर रखिए एक सिंपल पैंड फ्लेम को रखेंगे मीडियम और इसमें सबसे पहले हम डालेंगे एक कप पानी साथ इसमें हम डालेंगे उसी कप से आधा कप चीनी बस यह हम अच्छी तरीके से घुल ले देंगे, मीडियम फ्लेम पर चीनी बढ़िया से घुल गई है, अब बस इसमें हम दो तीनो बालाने देंगे, अब यहां पर अपनी केक पर बढ़िया कड़र आने के लिए मैं डाल रही हूं दो बून औरेंज फूट कलर, साथी मैं डाल रही हू यहां पर हम मीडियम और इसमें उबालाने देंगे, साथी यहीं पर मैं डाल रही हूं तीन बड़े चम्मच चीनी, तो पहले भी हमने चाशनी बनाई है तो चीनी आप उसी हिसाब से डालें, बस मीडियम फ्लेम पर बढ़िया से चलाते हूए हम चीनी को पूरा खुलने द इसी स्टेश पर जब गाडा होना शुरू हो जाए मैं यहां पर डाल रही हूं दो बड़ा चम्मच दूद की मलाई और यह देखे बिलकुल बढ़िया थिक हमारा मिक्स हो गया है इसे स्टेश पर गैस को बंद कर देंगे और देखते हैं नेक्स्ट स्टेप सीक्रेट मिक्स हमने तיयार किया था इस तरह से प्रेट कर दें और इस तरह से ओपर एक लेयर आप इस तरह से honorपार तर लेंगे फिस्ता से मैं अपनी इंस्टेट मिला जटपट वाली इंस्टेंट कस्टर्ड मलाई केक. सुपर टेस्टी सुपर कोई केक बनाने के लिए यहां मैंने लिया है ओरियो बिस्केट. इस तरह खूल लेंगे तो आप क्रीम देख रहे हैं इसको एक नाइफ से इस तरह हम अलग कर लेंगे. इस तरह से जो क्रीम हम अलग कर रहे हैं उसे आप इसी तरह अलग-अलग करके लग दें. ग्रैंडिंग जार में सारी बिस्केट को डाल देंगे. बिस्केट का एक दम फाइन पाउडर तैयार करेंगे. तो अब हम लेंगे एक बोल, मैंने बिस्केट को अची तरह पीछ लिया है, वो इस तरह से पाउडर फॉम में बना लिया. बस इसे स्टेश पर मैं यहां ले रही हो एक का डूद. सारा दूद एक साथ बिल्कुल नहीं डालेंगे, सिर्फ हमें इतना दूद इसमें इस्तिमाल करना है कि इसका एक सेमी घोल बन जाई. और यह देखे, मैंने अच्छी तरह के से इसको मिक्स कर लिया है, और जो कंसिस्टेंसी है, और कुछ इस प्रकार की है, रिविन कंसिस्टेंसी, यह एक बड़ी सी कढ़ाई इस तरह से, और उसमें रगा दीजे एक स्टैंग, तो मैं यहां पर डेल ग्रास के करीब पानी ड पाल आने देंगे, यह सब बढ़िया से गरम होने देंगे, इस पर एक लगा देंगे लिड, अब यह मैंने यहां पर लिया है, एक केक टिन, और उसमें हम डालेंगे कुछ बूंध ऑईल की, और अच्छी तरह के से इसको ग्रीस कर देंगे, अब इस पर मैं लगा रही और भी बटर पेपर, आप बटर पेपर को भी हम थोड़ा सा ओइल से घ्रीस कर देंगे, अब केक टिन में जो अभी हमने बैटर तयार किया था, उस बैटर मैं से आधा, सिर्फ आधा हम इसको डालेंगे, इस प्रैट कर देंगे, और आधा बैटर डालने के बाद, हम इस त आप सिर्फ लोग फ्लेम पर पाच मिनट के लिए इसी तरह से स्टीम लेंगे, पार्च मिनट हो गए हैं तो चलिए चेक कर लेते हैं प्रफेक्ट यह देखिए, आप एक एक क्रीम कुपी उठाइए और इस तरह से सजा दीजेए, मैनत कुछ देर के लिए गैस को ओफ कर दिय हरा है आप जो बचा हुए भैकर tha धीरे धीरे इसके ऊपर हम डाल देंगे बिल्कुल slowly पूरे को cover कर देंगे इस तरह से और थोड़ा सा एक spoon ये spatula की मदद से इसको थोड़ा सा ऊपर से smooth कर लेए और इस आसे जो पर गा ये पर ने के बाद फिर से हम केक अब हो गई है थंडी आप देख सकते हैं और नाइफ से इसके किनारों को थोड़ा सा अलग कर लेंगे वाव सुपब और ये देखिए इस तरह से हम पूरे बटर पेपर को हटा देंगे आपकी चोईस है आप इसे किसी तरह भी टैकुलेट कर सकते हैं बिलकुल इस तरह से आप स्पोन ये किसी भी स्पैटूला से चोकलेट सीरप से इसको पूरा कवा कर दें अब इसको हम तीन भाग में डिवाइट कर लेंगे बिलकुल इस तरह से बहुती सॉफ्ट स्मूथ एकदम माउथ मेल्टिंग ये केक बनती है फ्रेंस जैसे कि आप मेरे काट और मैं दो मिनट में हम बनाएंगे वाइट फॉरेस्ट पेस्ट्री केक सबसे पहले आप लीजे सिंपल दूदिया मैंने एक कप दूदिया है उबलवा दूद है रूम टेंपरिचर पर है ना गरम है ना थंड़ा इसमें आप एक बड़ा चमज चीनी का पाउडर डाल कर मिक्स कर दीजे और इसको अभी हम रख देंगे अलग अब देखते हैं नेक्स्ट स्टेप और इसमें में ले रही हूँ एक कप विपिंग क्रीम इस्टिफ पीक आने तक इसे बड़िया से हम विप कर लेंगे और आप देख सकते हैं कितनी बड़िया स्टिफ पीक तयार हुई है और इस स्टेज पर इसमें में डालरियों फ्लेवर के लिए वनीला एसेंस और ये देखिए आप देख सकते हैं एक दम पॉफेट अब आप लीजे एक गिलास और गिलास में हम लगा लेगे इस तरह की एक प्लास्टिक कोन में हमने जो भी क्रीम तयार की ना क्रीम को हम इस तरह से भर लेंगे तो लीजे कोन है हमारी बिल्कुल रडी अब आती है वह सीक्रेट चीज की नोवेक केक बनेगी किस से और वह है हमारे रस्क तो अब सबसे पहले जो अब हमने दूद में चीनी मिलाकर रखा ना रूम टेमपरिचर पर आप लीजे एक रस्क और सिंपल सिर्फ इस तरह डिप करना है बस डिप करके निकाल लीजे और बस इस तरह डिप करकर आप रस्को रखते जाएं मैं तीन पेश्ट्री बिना रही हूं तो मैं उसी हिसाब से ले रही हूँ अब ही जो हमने केक क्रीम तयार की इसके उपर हम इस तरह से रेंडम ली लगा देंगे क्रीम चाहें तो आप स्पून से भी लगा सकते हैं यह मैंने सिंपल बटर वाला नाइफ ले लिया है और अब इसके उपर मैं गार्निश कर रही हूँ थोड़ी सी वाइट चोकलेट श उपर लास्ट और लगाएंगे और सब तरफ से इसको विप क्रीम से कवर कर देंगे चारो तरफ भी बिल्कुल बढ़िया से हम इसको कवर कर लेंगे मैंने सब तरफ से केक को पूरा क्रीम से कवर कर दिया है है ना आसान और बस इसको अब हम उपर से भी सजा लेंगे सिंप चेरी ओन दा टॉप बिल्कुल इस तरह और पीछे में थोड़ा सा डाल दही हूं यह सिल्वर बॉल्स तो अभी मैं इसको रख रहे हूं थोड़ दे फ्रिज में जिसे बड़े ऐसा सैट हो जाए उसके बद कट करके करेंगे सब तो लीजे मैंने फ्रिज से इसको निगा लिय कि वाइस वॉाइस फॉररेस्ट ऑष्टृे केक बेकरी स्टाइल मार्केट स्टैल स्लास केक बढ़ाने के लिए यह मैंने ली हैं 2 पैकेट ओरयो बिसकिट अब जयसे मेंने आई यह ओर ईयो किति लिए आप कोई BRI मिस कित लेसकते हैं सबसे पहले आप लीजे एक biscuit को बीच में बीच में से खुल लेंगे खूल करके जो यह क्रीम देख रहे है कि इसको 1 आप बाउल को नी जाहिए और यह लीजे मैं बिसकिट को खोल करके गळार क्रीम इसकी अलक कर ली है अब आप लीजे एक grinding jar और grinding jar में ऐसे roughly biscuit को crush करके हम डाल देंगे और इसका बिल्कुल fine powder यानि biscuit crumbs तयार करेंगे और ये लीजे मैंने बिल्कुल अच्छी तरीके से पूरे biscuit को पीस लिया बिल्कुल fine powder मेंने इस तरह तयार कर लिया है अब घृक हमें तयार करना होगा k kitchen batter तो उसके लिए मैं हाँ ले रही हूं एक cup दूध कर से लिए एक साथ बिल्कुल नहीं डा लेंगे क्योंकि हमें дов इसका एक written consistency का sembla harder तयार करना है और ये लिए बिल्कुल बढ़िया written consistency मैंने तयार कर लिया है अब इस स्टेज पर एक दोब फ्लफी और स्पंजी केक बढ़ाने के लिए मैं इसमें डाल रही हूँ एक छोड़ी चम्मट बेकिंग पाउडर अब जेंटली एकी डारेक्शन में इस प्रकार हम इसको मिक्स कर देंगे सिंपल जो घर में इस तरह के पैन होते हैं आप वोले लेजिए अगर यह नहीं है तो सबसे पहले हमें पैन को करना होगा ग्रीज पैन पर मैं अब लगा रही हूँ एक बटा पेपर और बैटर को हम तरण थी पैन ले डाल देंगे और इस तरह से पैन में डाल करके एक बार कर रही है और इस स्टेश पर हम इस पर रग देंगे हमारा केक वाला पै बिलकुर इस प्रकार और लो फ्लेम पर इस पर लगा देंगे हम इस प्रकार से लिड लिड लगा करके लगबक 10 से 12 मिनट हम लो फ्लेम पर इसको बढ़िया से बेक करेंगे तो चलिए केक तो हो रही है बेग, अब जो हमने ये क्रीम अलग की थी ना, ओरियो में से ये वाली, अब इस से हम बनाएंगे क्रीम, तो आप लेक्रीम और इसमें हम डालेंगे दो बड़े चमश, हलका गरम दूजी, थोड़ा थोड़ा डाले, पर ले एक चमश डाले, और अच्छे सी क्रीम को हम फेटे लग बारा तेरा मिनिट हो गए हैं तो चलिए चेक कर लेते हैं वाव जैसे कि आप देख सकते हैं केक एक दम फ्लाफी तयार हुई है पूरी स्पंजी और मॉइस्ट अभी काफी गरम है तो इसको बिलकुल अभी चुएंगे नहीं इसको पूरी तरह थंडा होने देंगे तो को उतार लेते हैं तो जब तक केक हमारी धंडी हो रही है आप लीजे एक ग्लास और ग्लास में मैं यहां ले रही हूँ एक दूद का पैकेट इसकी हमें बनानी है एक कोन तो जो अभी हमने क्रीम तयार की ना बिस्किट से विप्ट क्रीम की तरह से बस इसको अब हम डालें इस कोन में इस तरह से मैंने उपर लगा धी रब और यह हमारी क्रीम के लिए कोन हो गई यहां से कर देंगे कट और जैसे कि आप देख सकते हैं कि केक हो गई है बिल्कुल बढ़ी है ठंडी कि कितनी सॉफ्ट वेरे काटने से यह आपको पता चल रहा होगा और इस तरह से स् अब आप ले कोई भी चममच यह इस तरह के का बुड़न इस्पून और धीरे धीरे इसको पुरा फैला ले और दूसरा पीज जो भी हमने काटा था इसके उपर इस प्रकार हम लगा देंगे इसकी कर लेंगे बिल्कुल पैकट की तरह बिल्कुल मार्केट स्टाइल स्लाइ लेंगे नो भी चकलेट केट बनाने के लिए मैंने यहा ले है चाकलेट बि़्सकेट के पीसिस को रफ ली क्रश करना है और मगार में हम सारे ही प самом就是 को डाल देंगे और इसका एक फाइन पाउड devices को डालेंगे और यह लीजए मैंने एक तम फाइन पाउडर बिसकिट को टय इसमें हम डालेंगे आदा कप दूद लेकिन थोड़ा करके डालेंगे और इसका एक सॉफ्ट डू तयार करेंगे हनी हम लेंगे दो बड़े चममच और अच्छी तरह सभी चीज़ों को करेंगे मिक्स और जितने जरूत होगे उसी हिसाब से इसमें हम दूद डालेंगे और य यह देखिए मैंने बिल्कुल इसको एक रेक्टेंगल फॉर्म में तयार कर लिया है अब आप लीजे एक कोई फॉइल पेपर जिसमें हम खाना पैक करते है न वही वाला और हम अपनी स्लाइस केक लोग को इस पर इस तरह रखेंगे और इसे इस तरह कवर कर देंगे और अच्छी तरह किसे मैंने चॉकलेट को मेंट कर लिया है बिल्कुल इस प्रकार से चलिए तो अब निकालते हैं पर इस से अपनी स्लाइस केक को यह देखिए बिल्कुल पाफेक्ट आप देख सकते हैं एक गम बढ़िया हमारी स्लाइस केक सेट हो गई है तो बस इसको खोले करेंगे डम शेकाल लेंगे अब इसे करते हैं कट और इसको स्लाइस की पों में कट कर लेंगे अब हम लेंगे एक स्लाइस और इसको डिप करेंगे मेल्टेट चॉकलेट में बस इसका उपर वाली लेयर सुपब आ गया ना आपके भी मुह में पानी तो मैं गार्णिश कर देती है बारी कटेवे पिस्ता से इस तरह सुपब तो लीजे बिलबल तैयार है हमारी सुपर टेस्टी सुपर यमी मुह में घुल जाने जैसी नो वेक चॉकलेट सिलाइस केगी तो देखा आपने के बजार जैसी जबर्दस फ्लेवर्फुल पेस्ट्री केक्स बनाना कितना आसान है कोई भी बना सकता है वो 100% बढ़िया और सुपर टेस्टी और आपका सामान या पेस्ट्री केक खराब होने कभी कोई डर नहीं तो आप सबस्क्राइब झाऊन फेमन के साथ शेयर करें और दोट सीवह करें और प्र डिरा साथ की साथ आपके पने आपर और अपने सब्सक्राइब नहीं कि आए तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें थैंक्य फाचर्टी इंग कउडिट पारुल जै घंद जै भारत